गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है क्वेश्चन वर्ड्स। ऐसे कितने क्वेश्चन वर्ड्स हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, उसका पूरा कलेक्शन इस वीडियो में दिया गया है। There are only 46 question words in English language और इसका हिंदी मीनिंग भी दिया गया है, हिंदी से इंग्लिश। जब हम कोई सेंटेंस हिंदी में सोचते हैं या फिर हम इंग्लिश में पढ़ते हैं तो उसका प्रॉपर हमें मीनिंग अगर समझ में आता है then we can reply in the, then we can reply in the proper form. यदि हम सही तरीके से उसका मीनिंग नहीं निकाल पाते तो हमारा आंसर भी एग्जैक्ट आंसर नहीं दे पाते हम। इस वीडियो को आप देखिए, 46 क्वेश्चन वर्ड है और इस क्वेश्चन वर्ड के कारण आप इस इंग्लिश लैंग्वेज पे, मतलब क्वेश्चन वर्ड वाले सेंटेंस पे आपको पूरी तरह से कमांड हो जाएगा। आपको दोबारा क्वेश्चन वर्ड के बारे में ना सोचना पड़ेगा ना पढ़ना पड़ेगा कि क्या होता है, क्योंकि पूरा का पूरा कलेक्शन दिया गया है इसके अंदर। इसके बाहर इंग्लिश में या हिंदी में क्वेश्चन वर्ड नहीं है। चलिए देखते हैं। देखिए, क्वेश्चन वर्ड का यूज़ कहाँ किया जाता है। सबसे पहले बात डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस में हम करते हैं क्वेश्चन बनाने के लिए। उसका स्ट्रक्चर मैंने दे रखा है, सब्जेक्ट है, मेन वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, ये तो था ही। अब वर्ब का क्वेश्चन वर्ड इसमें लगता है और क्वेश्चन मार्क लगेगा। इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले आता है सब्जेक्ट के पहले, और रिमेनिंग हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के बाद रह जाता है। और इन सबसे पहले आ जाएगा क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के बिल्कुल शुरुआत में। इसी स्ट्रक्चर को हमें फॉलो करना है पूरी सेंटेंस के अंदर। जितने भी जो डबल इंटरोगेटिव क्वेश्चन सेंटेंस होते हैं या क्वेश्चन वर्ड वाले सेंटेंस होते हैं, उन सब में यही स्ट्रक्चर फॉलो किया जाता है और इसी स्ट्रक्चर हमें फॉलो करना है और ग्रामेटिकली करेक्ट यही है। अगर इसको आप फॉलो नहीं करते हैं वो गलत होता है। ये फॉलो बस कंडीशनल सेंटेंस में नहीं किया जाता है और कंडीशनल सेंटेंस में नहीं किया जाता है, एक और नहीं किया जाता, वो कहाँ है, वो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट सेंटेंस में, क्वेश्चन वाले इनडायरेक्ट सेंटेंस में इस स्ट्रक्चर को फॉलो नहीं करते हैं। बाकी नॉर्मल जहाँ पे हम क्वेश्चन बनाते हैं उन सब जगह इसी स्ट्रक्चर को फॉलो किया जाता है। चलिए, पहला क्वेश्चन वर्ड है क्या। बहुत सारे क्वेश्चन वर्ड ऐसे होंगे जो कॉमन है, जनरली हमें पता है, लेकिन इसके अलावा बहुत कुछ नहीं पता है, तो हमें पूरा वीडियो देखना है और इसकी प्रैक्टिस भी करनी है। क्या हिंदी सेंटेंस बनता है, अब आप क्या करोगे, what will you do now. Sentence देखेंगे, व्हाट क्वेश्चन वर्ड है, हेल्पिंग वर्ब विल है, सब्जेक्ट यू है, उसका मेन वर्ब और फिर नाउ अदर वर्ड में हम ले लेंगे। किस लिए, उसके इंग्लिश वर्ड होता है फॉर व्हाट। तुम किस लिए वहां गए थे, for what did you go there. Next है कितने बजे या किस समय पर, कितने बजे या किस समय पर के लिए एट व्हाट टाइम। तुम्हें कितने बजे ऑफिस जाना है या तुम किस समय पर ऑफिस, तुम्हें किस समय पर ऑफिस जाना है, at what time have you to go to office. Next है किस समय से किस आ, किस समय से या कितने बजे से, इन दोनों के लिए वर्ड होता है फ्रॉम व्हाट टाइम या सिंस व्हाट टाइम। सेंटेंस है आप किस समय से प्रोजेक्ट शुरू करोगे, since what time will you start the project या from what time will you start the project.
From what time to what time, किस समय से किस समय तक। तुम किस समय से किस समय तक मैनेज कर लोगे या तुम कितने बजे से कितने बजे तक मैनेज कर लोगे। From what time to what time will you manage. किस समय तक या कितने बजे तक, इंग्लिश वर्ड है अप टू व्हाट टाइम या टिल व्हाट टाइम. आपने उसका कितने बजे तक इंतजार किया था। अप टू व्हाट टाइम या till what time did you wait for him. Due to what या बिकॉज ऑफ व्हाट, किस कारण से। विजय किस कारण से भारत से भाग गया। बिकॉज ऑफ व्हाट या due to what has Vijay fled away from India. किस उद्देश्य के लिए, for what purpose. तुमने किस उद्देश्य के लिए क्लास ज्वाइन किया है। For what purpose have you join the class. At what place, किस स्थान पर या किस जगह पर के लिए यूज़ करते हैं। आपने उसे किस जगह पर पकड़ा था या आपने उसे किस स्थान पर पकड़ा था। At what place did you catch him. किस बारे में, यहाँ पे किस बारे में किसी ऑब्जेक्ट या थिंग्स के लिए यूज़ किया जाता है। अबाउट व्हाट का यूज़ करते हैं, व्हाट मतलब ऑब्जेक्ट के लिए। तुम किस बारे में बात कर रहे थे, about what were you talking. और क्या, अब यहाँ पे और क्या वर्ड है, और क्या के लिए यूज करते हैं, व्हाट एल्स। हम हिंदी में तो बोलते हैं क्या, व्हाट, और क्या के लिए होता है व्हाट एल्स। तुम्हें और क्या चाहिए, तुम और क्या करोगे, तुम और क्या सोच रहे हो। What else do you want. What all, क्या क्या, क्या क्या के लिए वर्ड होता है। देखो, देखो मैं क्या क्या कर सकता हूँ। Look what all can I do. कितने समय में, विद इन व्हाट टाइम। वह कितने समय में आ रहा है, within what time is he coming. कहाँ, सिंपल वर्ड है वेयर। मुझे आज मीटिंग कहाँ रखनी चाहिए, where should I arrange the meeting today. From where या वेयर फ्रॉम, दोनों है, उसका हिंदी मीनिंग होता है कहाँ से। कहाँ से के लिए हम यूज, यूज करते हैं वेयर फ्रॉम या फ्रॉम वेयर। तुम्हें मेरा कॉन्टैक्ट नंबर कहाँ से मिला, from where have you got my contact number. और कहाँ, where else, where else कहाँ के लिए वेयर है, और कहाँ, और कहाँ के लिए होता है where else. तुमने जॉब के लिए और कहाँ अप्लाई किया था, where else did you apply for the job. कहाँ कहाँ, इसके लिए क्वेश्चन, क्वेश्चन वर्ड होता है वेयर ऑल। आपने और कहाँ कहाँ पैसे लगाए हैं, where all have you invested the money. कहाँ तक, अप टू वेयर। वह आपके साथ कहाँ तक गया था, up to where did he go with you. किस ओर, टुवर्ड्स वेयर। तुम किस ओर जा रहे हो, towards where are you going.
कहाँ से कहाँ तक? फ्रॉम वेयर टू वेयर। तुमने कहाँ से कहाँ तक कोर्स कंप्लीट किया है? From where to where have you completed your course. कब, उसके लिए वर्ड होता है व्हेन। आप हमें कब बुलाओगे? When will you call us. Since when या फ्रॉम व्हेन, कब से। वह कब से तुम्हें बुला रहा है? सिंस व्हेन या from when is he calling you. कब से कब तक? फ्रॉम व्हेन टू व्हेन। उसने कब से कब तक पार्टी अटेंड की थी? फ्रॉम व्हेन टू व्हेन या since when to when did he attend the party. When else और कब। तुम और कब पार्टी दे रहे हो? When else are you organising the party. When all, कब कब। आप मुझे कब कब याद करते हो? When all do you miss me. कब तक के लिए है? अप टू व्हेन या टिल व्हेन। सेंटेंस है, तुम कब तक अपना असाइनमेंट जमा कर दोगे? टिल व्हेन या up to when will you submit your assignment. किसको? होम। तुम किसको जानते हो? Whom do you know. To whom, किसको। आप किसको कॉल कर रहे हो? यहाँ पे टू का सेंस आ रहा है। To whom are you calling. किस किस को? To whom all. aapne kis kis ko invite kya hai? To whom all have you invited. From whom, किस किस से या किससे, सॉरी किससे। फ्रॉम होम, तुमने किससे यह खबर सुनी थी? From whom did you hear this news. किस किस से? फ्रॉम होम ऑल। उसने किस किस से पैसे उधार लिए थे? दो बार आ रहा है। From whom all did he borrow money. किसके साथ? विथ होम या अलॉन्ग विथ होम। सेंटेंस है, तुम किसके साथ मूवी देखने गए थे? With whom did you go to watch movie. किसके कारण? बिकॉज ऑफ होम। आपने किसके कारण उसे मना कर दिया? Because of whom did you deny him. किसकी जगह? इंस्टेड ऑफ होम या इन प्लेस ऑफ होम। यहाँ पे इंसान के लिए यूज कर रहे हैं। आपने किसकी जगह पर परीक्षा दिया था? इन प्लेस ऑफ होम या instead of whom did you appear in the exam. किसके बारे में? अबाउट होम, वही किसके बारे में यहाँ पे ह्यूमन बींग्स की बात कर रहे हैं। होम ह्यूमन बींग्स के लिए होता है और व्हाट ऑब्जेक्ट के लिए होता है, थिंग्स के लिए। आप किसके बारे में बता रहे हो? About whom are you telling. कैसे? हाउ. सबसे बढ़िया, आप कैसे हैं? How are you. यहाँ पे लिखा है तुमने यह क्वेश्चन कैसे हल किया? How did you solve this question. कितनी दूर? How far. आपका ऑफिस यहाँ से कितना दूर है? How far is your office from here. अक्सर कब? How often. अक्सर कब आप अपने गांव जाते हो? How often do you go to your village. कितनी बार? How many times. आपने उसे मनाने के लिए कितनी बार कोशिश की थी? How many times did you try to persuade him. कितना? How much. How much कितना है, अनकाउंटेबल के लिए यूज करते हैं। बिल गेट्स एक दिन में कितना पैसा कमाता होगा? How much money would Bill Gates earn in a day.
How many countable कितने कितने के लिए यूज किया था how many. आपके फेसबुक पर कितने फ्रेंड्स हैं? How many friends do you have in your Facebook account. कौन सा, which plus noun, यहाँ पे विच के साथ में नाउन लगाते हैं, देखिए कैसे बनता है। आप कौन सा मोबाइल चलाते हो, विच के बाद मोबाइल है noun, which mobile do you operate. और कौन, who else, और कौन आने वाले हैं, who else is to come. कौन कौन, उसके लिए आता है who all. तुम्हारे घर कौन कौन हैं, who all are there at your home. ऐसा क्यों, वाई सो, तुम उसके साथ ऐसा बर्ताव क्यों करते हो, why do you behave so with him. Thank you so much for watching this video.